अगर आपके भी white hair हो चुके हैं, प्री मैच्योर ग्रे हेयर हो चुके हैं और उनको आप ब्लैक में कन्वर्ट करना चाहते हैं, लेकिन अगर आपके पास टू स्टेप प्रोसेस करने का बिल्कुल भी टाइम नहीं है, या फिर आपको कोई पार्टी में जाना है, आपको साइनस की प्रॉब्लम है, या फिर आप ठंडी जगह पर रहते हैं तो टू स्टेप प्रोसेस नहीं कर सकते अपने बालों को ब्लैक करने के लिए, तो आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि कैसे केवल और केवल एक दिन में वन स्टेप की हेल्प से अपने वाइट हेयर को ब्लैक कर सकते हैं। हाय गाइस, मैं हूं Akanksha and welcome back to my channel. मैं आशा करती हूं कि आप सब लोग एकदम मस्त होगे, स्वस्थ होगे। गाइस, मैंने आपके साथ प्रीवियस वीडियो में two step henna indigo process share किया था, उसकी हेल्प से आप कैसे अपने वाइट हेयर को ब्लैक में कन्वर्ट कर सकते हैं। लेकिन कई लोगों के पास टाइम नहीं होता टू स्टेप प्रोसेस करने का, तो आज मैं आपके साथ एक डिफरेंट प्रोसेस शेयर करने वाली हूँ। अगर आप उसको फॉलो करेंगे तो जो आपके वाइट हेयर है, ग्रे हेयर है, वो डेफिनेटली ब्लैक में कन्वर्ट हो जाएंगे। या फिर अगर आपको टू स्टेप प्रोसेस करने से भी आपको फ़ायदा नहीं मिल रहा है, आपके जो वाइट हेयर है वो ब्लैक नहीं हो रहे, कवर नहीं हो रहे हैं, तो जो मैं आपके साथ एक अमेजिंग सी ट्रिक शेयर करने वाली हूँ लास्ट में, अगर आप उसको फॉलो करेंगे तो जो आपके वाइट हेयर है वो अच्छे से डेफिनेटली कवर हो जाएंगे ब्लैक में। तो आज के वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे कि इस प्रोसेस को कैसे प्रिपेयर करना है, कैसे यूज़ करना है, यूज़ करने का सही तरीका क्या है। अगर आप सही तरीके से यूज़ करेंगे तभी आपको अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे और मैं आपके साथ जो लाइव रिजल्ट है वो भी शेयर करने वाली हूँ। तो गाइस, आप साइड में देख सकते हैं जो बाल हैं वो एकदम वाइट हो चुके हैं और इनके पास बिल्कुल भी टू स्टेप प्रोसेस करने का बिल्कुल टाइम नहीं है। तो मैं वन स्टेप प्रोसेस की हेल्प से जो इनकी वाइट हेयर है, ग्रे हेयर है, उनको ब्लैक करने वाली हूँ। तो चलिए प्रिपरेशन स्टार्ट करते हैं। हाँ जी, तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना है बर्तन का। आपको यहाँ पर यूज़ करना है ग्लास का बाउल या फिर आप यूज़ कर सकते हैं चीनी मिट्टी का बर्तन, लेकिन आपको मेटलिक कोई बर्तन यूज़ नहीं करना है, जैसे कि लोहे का बर्तन हो गया या फिर हो गया स्टील का बर्तन। आपको ग्लास का ही बाउल यूज़ करना है। उसके बाद यूज़ करना है हिना पाउडर। जितना नेचुरल होगा उतने अच्छे रिजल्ट्स देगा हमारे बालों पर, इसलिए मैं यहाँ पर यूज़ करने वाली हूँ सातवा का ऑर्गेनिक हिना पाउडर। एकदम नेचुरल है, कोई केमिकल नहीं है। अगर आप चाहें तो आप भी परचेज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने यूज़ किया है चार से पाँच चम्मच हिना पाउडर। हिना पाउडर की क्वांटिटी है उसको आपको हाफ रखना है। जैसे कि अगर आप एट स्पून हिना पाउडर अपने बालों पे प्रिपेयर करते हैं बालों पे अप्लाई करने के लिए, तो आपको यहाँ पर यूज़ करना है फोर स्पून हिना पाउडर, क्योंकि हम बाद में कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट यूज़ करें जिससे जो क्वांटिटी है वो इंक्रीज़ हो जाएगी, इसलिए आपको यहाँ पर हाफ क्वांटिटी यूज़ करनी है हिना पाउडर की। तो मैंने यहाँ पर यूज़ किया है चार चम्मच हिना पाउडर। अपने बालों के अकॉर्डिंग आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसको एक पेस्ट फॉर्म की कंसिस्टेंसी बनानी है, तो उसके लिए आपको यूज़ करना है सिंपल पानी का। कोई भी इसमें हमें चाय पत्ती, कॉफ़ी कुछ भी ऐड नहीं करना है, ना आंवला पाउडर ऐड करना है। सिंपल मेहंदी को हमें प्लेन वाटर से मिक्स करना है और थोड़ा थोड़ा पानी करके ऐड करेंगे। अगर एक साथ पानी ऐड कर देंगे तो क्या होगा, जो हमारा पेस्ट है गीला हो जाएगा। तो ज़्यादा गीला भी नहीं रखना है हमें, नॉर्मल मतलब एक पेस्ट फॉर्म की कंसिस्टेंसी रखनी है और अच्छे से मिक्स करना है जिससे जो लम्स हैं वो ना रहे।
अच्छे से इसको मिक्स करते करते आप देखेंगे कि जो हमारी कंसिस्टेंसी है कुछ कर्ड फॉर्म की हो जाएगी, जैसे दही होता है ना, वैसी कंसिस्टेंसी हमारी हिना की बनके तैयार हो जाएगी। आपको परेशान नहीं होना है, आपको इसको ही ऐसे ही कवर करके रखना है। अगर आप ओवरनाइट रख सकते हैं बहुत ही बेस्ट है, नहीं तो आप इसको पाँच घंटे भी रखेंगे तभी सफिशिएंट है। तो मैंने इस पेस्ट को ओवरनाइट रखा था और नेक्स्ट मॉर्निंग हम देखते हैं जो कंसिस्टेंसी वो कैसी हो गई है। आप देख सकते हैं जो हिना है उसने जो अपनी डाई है वो रिलीज़ कर दी है, कलर चेंज हो गया है, साथ ही साथ डाई भी रिलीज़ हो गई है। और आप देख सकते हैं जो हमने इस पैक को प्रिपेयर करके रखा था पहले, तो जो कंसिस्टेंसी थोड़ी दही फॉर्म की कंसिस्टेंसी थी, कर्ड फॉर्म कंसिस्टेंसी थी, लेकिन अब जो पूरा पैक है अच्छे से एकदम स्मूथ पेस्ट बन चुका है, कोई भी इसमें लम्प्स नहीं है, कंसिस्टेंसी एकदम स्मूथ हो चुकी है। तो ये हमारी परफेक्ट हिना की कंसिस्टेंसी है। अब हम इसमें एक और इंग्रेडिएंट ऐड करने वाले हैं जो कि हमारे बालों को ब्लैक कलर देने वाला है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है हमारे बालों को ब्लैक करने के लिए, वो है indigo powder. Indigo powder pure होना चाहिए, तो मैं यहाँ पर यूज़ करने वाली हूँ सातवा का ऑर्गेनिक इंडिगो पाउडर। इसमें कोई केमिकल नहीं है, एकदम नेचुरल है, प्योर है। तो इसकी जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूंगी, आप जाकर चेकआउट कर सकते हैं, परचेज कर सकते हैं। ये नेचुरल हिना और इंडिगो पाउडर हैं दोनों। अब जो क्वांटिटी है कितनी रखनी है, जितनी आपने हिना पाउडर ऐड किया था सेम क्वांटिटी में आपको इंडिगो पाउडर ऐड करना है। सेम बाउल में ऐड करना है आपको। लोहे का बर्तन अगेन फिर बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। अगर आप लोहे का बर्तन यूज़ कर लेंगे ना तो जो कलर है बिल्कुल भी हमारे बालों पे अच्छा नहीं आएगा। तो मैंने चार से पाँच स्पून यहाँ इंडिगो पाउडर की ऐड कर ली है, मतलब इक्वल अमाउंट में आपको हिना पाउडर और इंडिगो पाउडर ऐड करना है। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात का ध्यान रखना है कि इसको मिक्स करने के लिए आपको थोड़ा सा गुनगुना पानी ऐड करना है। आपको ठंडे पानी से मिक्स नहीं करना है, ना ही बहुत गर्म पानी से मिक्स करना है, क्योंकि ठंडे पानी से मिक्स कर लेंगे तो जो कलर है, जो डाई है वो रिलीज़ नहीं होगी, ना ही बहुत गर्म पानी से ऐसा होने वाला है। तो आपको थोड़ा सा ल्यूक वार्म वाटर लेना है और उससे इस हिना इंडिगो के पैक को प्रिपेयर करना है। थोड़ा थोड़ा पानी ऐड कीजिए और उसके बाद एक स्मूथ पेस्ट बनाना है। इससे बहुत ही ईजिली जो हमारा पेस्ट बनके तैयार हो जाएगा। मिक्स अच्छे से करना है, कोई लम्प्स ना रह जाए, ये बात का ध्यान रखना है। और मिक्स करते करते आप देखेंगे जो कंसिस्टेंसी एकदम स्मूथ बन के तैयार हो जाएगी। और अभी आप नोटिस कर सकते हैं जो कलर है इस पैक का वो किस तरीके से थोड़ा ग्रीनिश है। आप देख सकते हैं कितनी स्मूथ कंसिस्टेंसी का जो पैक है बनके तैयार हुआ है। इस पैक को आपको कवर करके रखना है केवल और केवल ट्वेंटी टू थर्टी मिनट्स के लिए, मतलब मिनिमम ट्वेंटी मिनट्स के लिए और मैक्सिमम आप थर्टी मिनट्स के लिए रखना है, इससे ज़्यादा नहीं रखना है। और थर्टी मिनट्स में आप देखेंगे जो कलर है चेंज हो चुका है, जो डाई है इंडिगो की वो रिलीज़ हो चुकी है और यही इंडिगो की जो डाई है वो अपना जो ब्लैक कलर है हमारे बालों में देने वाली है। ये वन स्टेप प्रोसेस है, बहुत ही कमाल का है, आपके बालों पे कमाल का काम करने वाला है। क्या रिजल्ट आएंगे वो मैं आपके साथ आगे शेयर करूँगी।
और जो हिना इंडिगो का जो मैंने पाउडर यूज़ किया, अगर आप वो परचेज़ करना चाहते हैं नेचुरल पाउडर, तो उसका जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूंगी, तो आप वहाँ से जाके चेकआउट कर सकते हो, परचेज़ कर सकते हैं। अब आपको इस हेयर पैक को अच्छे से अपने पूरे बालों पे अप्लाई करना है, हेयर रूट्स पे अप्लाई करना है, जहाँ कोई ग्रे बाल है वहाँ पे अच्छे से अप्लाई करना है। अब कैसे अप्लाई करना है तो मैंने आपके साथ एक सेपरेट वीडियो शेयर कर रखी है कि कैसे आप खुद से मेहंदी के पैक को या फिर किसी भी हेयर पैक को अपने बालों में अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने वो वीडियो चेकआउट नहीं की है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाकर चेकआउट कर सकते हैं। तो इसको अच्छे से अपने बालों पे अप्लाई कर लेना है। कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है। आपको लोहे के बर्तन में इस हिना को प्रिपेयर नहीं करना है, आयरन के बर्तन में नहीं करना है। हम लोग को यहाँ पर जो हिना का पेस्ट बनाना है उसके लिए हमें यूज़ करना है नॉर्मल वाटर। हमें कॉफ़ी, चाय पत्ती, रीठा, शीका, आंवला कुछ भी ऐड नहीं करना है। नॉर्मल पानी से हमें इसको पेस्ट फॉर्म में बना के रखना है। और हिना की प्रिपरेशन आपको एक दिन पहले करनी है। अगर आपको आज हेयर पैक लगाना है तो आपको कल नाइट में हिना को प्रिपेयर करके रखना है, सोक करके रखना है। तो इस तरीके से प्रिपरेशन करनी है और इस पैक को आपको अपने बालों में लगा के रखना है मिनिमम थ्री आवर्स के लिए, तीन घंटे के लिए मिनिमम थ्री आवर्स रखना है और मैक्सिमम आप जितना रखेंगे उतना ही अच्छा आपके बालों में कलर आएगा। तो इस तरीके से आप इस पैक को अपने बालों पर अप्लाई कर लीजिए और अप्लाई करने के बाद एक शावर कैप पहन लीजिए। और उसके बाद जब आपका हेयर पैक सूख जाए, सूखेगा नहीं तो नहीं, लेकिन जब तीन से चार घंटे हो जाए तो आपको नॉर्मल पानी से वॉश करना है, कोई भी शैम्पू का अप्लाई नहीं करना है, नॉर्मल पानी से वॉश करेंगे। और गैस इस हेयर पैक का एक एडवांटेज ये भी है कि जब आपने टू स्टेप प्रोसेस में इंडिगो को जब सेकेंड अपने बाल पे अप्लाई किया था तो जो आपके बाल हैं बहुत ज़्यादा हार्ड हो चुके थे, लेकिन इस पैक को अप्लाई करने के बाद आपके बाल बिल्कुल भी हार्ड नहीं होंगे। नॉर्मल आपके बाल जैसे हिना को अप्लाई करते हैं वैसे ही रहेंगे। आप इजीली जो हमारा पैक है, हिना पैक और इंडिगो पैक है, वो निकल जाएगा। पानी से वॉश करने के बाद आपको सुखा लेना है और उसके बाद जो आप देखेंगे अपने बालों का कलर, जो वाइट आपके जो बाल थे वो ऑलमोस्ट कवर हो चुके होंगे। सबसे ध्यान देने वाली बात गाइज ये है कि अगर आप हो सके तो दो दिन तक अपने बालों में ना ही शैम्पू कीजिए, ना ही पानी डालिए, ना ही ऑयलिंग कीजिए। और दो दिन बाद अच्छे से अपने बालों में आप ऑयलिंग करके फिर नेक्स्ट डे शैम्पू कर लीजिए। अगर पॉसिबल नहीं है कि आप दो दिन तक अपने बालों को वॉश करे बिना नहीं रह सकते तो आप क्या कीजिए, जब आपके बाल सूख जाए तो पहले अच्छे से ऑयलिंग कीजिए अपने बालों में, उसके बाद ही शैम्पू कीजिए। तो इस तरीके से इस पूरे प्रोसेस को फॉलो करना है गाइस। लेकिन गाइस जो ये हेयर पैक है ये आपके नाइन्टी परसेंट जो वाइट हेयर है उनको तो ब्लैक कर देता है, लेकिन टेन परसेंट बालों को ये ब्लैक नहीं करता है। लेकिन जो आपके वाइट हेयर है वो कवर हो जाते हैं, वो बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगता कि आपके वाइट हेयर दिख रहे हैं, वो एक नेचुरली तरीके से कवर हो जाते हैं। तो आपके बाल मतलब वाइट तो नहीं रहेंगे, लेकिन थोड़े बहुत हो सकते हैं कि ब्लैक ना दिखें, ब्राउनिश दिखें।
पर वो कलर भी बहुत अच्छा लगता है, नेचुरल लगता है। तो इस तरीके से आपको इस फॉलो करना है। और अगर गाइस अगर आपने टू स्टेप प्रोसेस फॉलो किया है तब भी जो आपके वाइट हेयर है वो ब्लैक नहीं हो रहे हैं, तो, तो पहले आप इस हेयर पैक को अपने बालों पे अप्लाई कर लीजिए, उसके बाद आप जो टू स्टेप प्रोसेस है वो फॉलो कीजिए, तो आपके सारे जो वाइट हेयर है पूरे ब्लैक अच्छे से हो जाएंगे। तो इस तरह इस तो इस तरीके से आप इस प्रोसेस को फॉलो कीजिए। आप देख सकते हैं जो इनके बाल थे पहले वाइट थे बिल्कुल, अब इनके बाल ऑलमोस्ट कवर हो चुके हैं। जो वाइट कलर है वो नहीं दिख रहा है, एक अच्छा सा ब्यूटीफुल सा कलर आया है। तो गाइस यही थी मेरी आज की वीडियो। मैं आशा करती हूँ कि आपको आज की वीडियो पसंद आई हो। और अपने अगर आपके वाइट हेयर है वो कवर करना चाहते हो तो इस प्रोसेस को फॉलो कीजिए, डेफिनेटली जो आपके वाइट हेयर है वो ब्लैक हो जाएंगे। और अगर आपका कोई रिक्वेस्टिंग वीडियो है, कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। और इस प्रोसेस को फॉलो करने के बाद अगर आप फॉलो करने वाले हैं तो अपने फॉलो करने के बाद जो अपने एक्सपीरियंस है मेरे साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आप चाहे तो मुझे इंस्टाग्राम पर ही फॉलो कर सकते हैं, वहाँ बिफोर आफ्टर की फोटो शेयर करके अपनी जो एक्सपीरियंस है मेरे साथ शेयर कर सकते हैं। मैं आशा करती हूँ कि आपको अच्छी वीडियो पसंद आई हो। पसंद आई तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए, मेरी वीडियो को शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, रिलेटिव्स के साथ। और अगर आपकी कोई रिक्वेस्टिंग वीडियो हो या कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक stay healthy, be safe, bye bye, take care.